नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Online Study with Dk में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बाल विकास का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है व्यक्तिगत विभिन्नता, इनसे रिलेटेड प्रश्न आपके साथ डिस्कस करेंगे। CTET और सभी टेट के लिए इंपॉर्टेंट है। सो डियर वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड subscribe कीजिए मेरे YouTube चैनल को। एंड ये डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिए, वहाँ आपको Unacademy link, Telegram link, Facebook page का लिंक आपको मिलेगा, ज्वाइन हो जाइए। और जितने भी आपको प्रैक्टिस सेट मिलती हैं वो भी लगाइए, शेयर कीजिए। एंड टेलीग्राम पर आपको फ्री पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी, तो जल्दी से वहाँ ज्वाइन हो जाइए। तो अब इसके बारे में हम पढ़ते हैं। सबसे पहले तो एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन दे देती हूँ। व्यक्तिगत विभिन्नता होती क्या है डियर? कोई भी दो व्यक्ति आपस में एक समान नहीं होता है, सब में उनका स्वभाव जो होता है, बुद्धि, मानसिक क्षमता, शारीरिक क्षमता सब में अलग-अलग होता है। प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट होता है। इस वजह से कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियां, प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। कई तरह के ये कई तरह के प्रकार होते हैं व्यक्तिगत विभिन्नताओं के। फर्स्ट जो है मतलब भाषा के आधार पर व्यक्तिगत विभिन्नताएं देखने को मिलती है। मीन्स प्रत्येक व्यक्ति में जो भाषा का विकास होता है वो एक भिन्न भिन्न अवस्थाओं में मतलब उनका होता है, तो सब में अलग अलग होता है। सेकंड जो है लिंग के आधार पर व्यक्तिगत विभिन्नता होती है कि जो शारीरिक स्त्रियों का जो शारीरिक गठन होता है वो पुरुषों से अलग होता है, मतलब पुरुष स्त्रियों से अधिक लंबे होते हैं, तो इस तरह से लिंग के आधार पर व्यक्तिगत विभिन्नता होती है। थर्ड जो है बुद्धि के आधार पर, बुद्धि के आधार पर इस तरह से कि कोई जल्दी सीखता है, कोई लेट सीखता है, कोई प्रतिभाशाली होता है या कोई मंदबुद्धि होता है, तो इस वजह से बुद्धि के आधार पर। फोर्थ जो है परिवार एवं समुदाय के आधार पर भी होता है। लाइक अच्छे परिवार और समुदाय के जो संबंध रखने वाले जो बच्चे होते हैं उनका व्यवहार अच्छा होता है, और अगर उनका समुदाय या परिवार में कुछ कमियां हैं तो वो अपराध प्रवृत्ति के हो जाती हैं। इस तरह से उनका प्रभाव बच्चों पर पड़ता है, इस तरह से वो अलग होते हैं। अगला जो है पॉइंट संवेग के आधार पर इमोशनली कह सकते हैं। लाइक कुछ बच्चे शांत स्वभाव के होते हैं, कुछ बच्चे चिड़चिड़े होते हैं, कुछ हैप्पी रहते हैं, कुछ अनहैप्पी रहते हैं, तो एक ये विभिन्नता मिलती है। शारीरिक विकास के आधार पर भी मिलती है। लाइक उनका रंग रूप है, आकार, कद, शारीरिक गठन जो है, शारीरिक परिपक्वता जो है, उनके कारण भी ये विभिन्नता मिलती है। अभिवृद्धि के आधार पर कह सकते हैं कि कुछ बच्चे मीन्स विशेष कार्य में रुचि लेते हैं या कुछ अन्य कार्य में रुचि लेते हैं। किसी का मन पढ़ाई में लगता है, किसी का मन वो उससे दूर भागते हैं, तो इस तरह से अभिवृद्धि के आधार पर होता है। व्यक्तित्व के आधार पर, पर्सनैलिटी के आधार पर कुछ बच्चे मीन्स एक मिलनसार होते हैं, कुछ बच्चे अलोन रहना पसंद करते हैं, तो ये पर्सनैलिटी के आधार पर भी व्यक्तिगत विभिन्नता देखने को मिलती है। अब हम इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सो फर्स्ट जो क्वेश्चन है इसको जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे।
फर्स्ट है, हालांकि यह स्पष्ट रूप से उनकी सुरक्षा आवश्यकताओं के उल्लंघन में था, कैप्टन बत्रा अपने देश को बचाने के दौरान कारगिल युद्ध में मारे गए थे। संभवतः उन्हें, तो देख लीजिए, नवीन अनुभव की प्राप्ति की इच्छा, आत्मसिद्धि की प्राप्ति, अपने अपनत्व संबंधी आवश्यकताओं की उपेक्षा या अपने परिवार के नाम की ख्याति प्राप्ति। तो डियर कैप्टन विक्रम बत्रा अपने देश को बचाने के लिए कारगिल युद्ध में मारे गए, संभवतः उन्हें आत्मसिद्धि की प्राप्ति थी, ठीक है, सेल्फ सफिशिएंसी की प्राप्ति, ठीक है। तो सही आंसर होगा सेकंड ऑप्शन। अगला है, विद्यालयों को किसके लिए व्यक्तिगत भिन्नताओं को पूरा करना चाहिए? ऑप्शन है, व्यक्तिगत शिक्षार्थी को विशिष्ट होने की अनुभूति कराने के लिए, व्यक्तिगत शिक्षार्थियों के मध्य खाई को कम करने के लिए, शिक्षार्थियों के निष्पादन निष्पादन डियर परफॉर्मेंस और योग्यताओं को समान करने के लिए, यह समझने के लिए कि क्यों शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य हैं। सही आंसर इसका जो होगा फोर्थ ऑप्शन, यह समझने के लिए कि क्यों शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य हैं। So fourth option is right. Next है, शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है? CTET 2013 में आया था। सभी शिक्षार्थियों के लिए समान स्तर की पाठ्यचर्या का अनुगमन करना, बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना, शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को समाप्त करने के लिए हर संभव उपाय करना या धीमी गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों को विशेष विद्यालयों में भेजना। तो शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को, INDIVIDUAL DIFFERENCES को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस तरह का सहयोग उपलब्ध करा सकता है, उनके लिए चाइल्ड सेंटर्ड जो पाठ्यचर्या होती है उसका पालन अगर वो करे ये, और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अपॉर्चुनिटी उनको दे, उनको ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करे उनके लिए, तो ये उपलब्ध करा सकता है अगर विद्यालय, तो ये बहुत अच्छी बात होती है। तो बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सह शैक्षणिक क्षेत्रों में निष्पादन के आधार पर शैक्षणिक क्षेत्रों में निष्पादन के स्तर को बढ़ाने का औचित्य स्थापन किस आधार पर किया जा सकता है? CTET 2012 में आया था। यह व्यक्तिगत भिन्नताओं को संतुष्ट करता है, यह हाशियकृत विद्यार्थियों के लिए प्रतिपूरक भेदभाव की नीति का अनुगमन करता है, यह सार्वभौमिक सार्वभौमिक धारणा सार्वभौमिक धारणा होती है डियर, सभी के लिए जो उपलब्ध होती है उस धारणा को सुनिश्चित करता है, यह हाथ से किए जाने वाले श्रम के प्रति सम्मान विकसित करता है। तो किस आधार पर ये किया जाता है कि जिससे उनकी वो व्यक्तिगत भिन्नताएं जो हैं उनको संतुष्ट किया जा सके, उनको सेटिस्फाई किया जा सके। तो फर्स्ट ऑप्शन is right.
नेक्स्ट है, शिक्षार्थी व्यक्तिगत भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, अतः एक शिक्षक को अधिगम की एक समान गति पर बल देना चाहिए, सीखने के विविध अनुभवों को उपलब्ध कराना चाहिए, कठोर अनुशासन सुनिश्चित करना चाहिए या परीक्षाओं की संख्या बढ़ा देनी चाहिए। तो शिक्षार्थी जो है वो INDIVIDUAL DIFFERENCES वो प्रदर्शित करते हैं, सब अलग होते हैं, तो उनके लिए हर तरीके के जो अनुभव है सीखने के लिए विविध अनुभव जो है उनको उपलब्ध कराना चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन is right. सीमा हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है जबकि लीना उसे सीखने में ज़्यादा समय लेती है। यह विकास के किस सिद्धांत को दर्शाता है? CTET 2012 में आया था। व्यक्तिगत भिन्नता, अंत संबंध, निरंतरता या सामान्य से विशिष्ट की ओर। तो सीमा हर पाठ को जल्दी सीख लेती है, उसकी बुद्धि तेज है और लीना की कम है, वो कम ज़्यादा समय लेती है। तो ये जो है विकास का व्यक्तिगत भिन्नता का जो सिद्धांत है उसको दर्शाता है कि वो इंडिविजुअली DIFFERENCES हैं, उनकी बुद्धि अलग है। ठीक है, तो सही आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन। व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से फिल करना यहाँ भिन्न होते हैं। विकास की दर, विकास क्रम, विकास की सामान्य क्षमता या वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों, इसका आंसर आपको comments में देना है सेवेंथ का। ये क्वेश्चन आपका क्विज का है डियर। ओके, अगला है, इरफान खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग-अलग कर देता है। आप क्या करोगे? उस पर हमेशा नज़र रखेंगे। CTET 2011 में आया था। उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में दिशा में संचरित करेंगे। उसे समझाएंगे कि खिलौनों को तोड़ना नहीं चाहिए या इरफान को खिलौनों से कभी भी नहीं खेलने देंगे। तो इरफान जो है उसमें साइंटिफिक जो मतलब जो व्यूज़ हैं वो उसमें डेवलप हो रहे हैं, तो उसके जो जिज्ञासु स्वभाव है मतलब वो देखने के लिए उसको अलग-अलग कर देता है, वो एक्साइटेड है, उसका जो स्वभाव है उसको आप मोटिवेट करोगे, उसकी ऊर्जा जो है जिसमें वो ऊर्जा लगा रहा है उसको राइट इंस्ट्रक्शन आप उसको दोगे, सही दिशा में उसको संचरित करोगे। तो सेकंड ऑप्शन is right. प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है, इसका अर्थ है कि CTET 2011 में आया था, शिक्षार्थियों में न तो कोई समान विशेषताएं होती है और न ही उनके लक्ष्य समान होते हैं। सब शिक्षार्थियों के लिए एक समान पाठ्यचर्या संभव नहीं है। एक विषमरूपी कक्षा में शिक्षार्थियों की समस्याओं को विकसित करना असंभव है। ये कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताओं, रुचियों और प्रतिभाओं में एक समान नहीं होते। तो सही आंसर इसका जो होगा, फर्स्ट फर्स्टली मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट है, हर बच्चा खुद में स्पेशल है। कोई भी दो शिक्षार्थी अपनी योग्यताएं, रुचियां या जो है प्रतिभाएं उनमें एक समान नहीं होते। So fourth option is right. एक शिक्षिका अपनी कक्षा के प्रतिभाशाली बच्चों की योग्यताओं की उपलब्धि चाहती है। अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए उसे निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए डियर पूछा है। तनाव को नियंत्रित करना सिखाना, तो ये तो करना चाहिए, उसका जो तनाव है, डिप्रेशन जो है उसको कंट्रोल करना सिखाना चाहिए। विशेष ध्यान के लिए उन्हें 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 उनके समकक्षियों से अलग करना, क्लासमेट्स जो होते हैं।
उनकी सृजनात्मकता को समृद्ध करने के लिए उन्हें चुनौती देना, ये भी सही है। गैर शैक्षणिक गतिविधियों में आनंद लेना सिखाना, तो ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन जो नहीं करना चाहिए कि उनकी विशेष ध्यान के लिए, मतलब अगर उनको स्पेशल नीड देनी है तो उनके जो समकक्षी जो हैं, उसके जो क्लास में क्लासमेट्स जो हैं, सहपाठी, उनको उनसे अलग करना, तो ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए। So second option is right, जो सेकंड पूछा है। आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, आप उसके साथ संतुष्ट रहेंगे, उसे अतिरिक्त गृह कार्य नहीं देंगे, वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरह से उसे अनुप्रेरित करेंगे या उसके अभिभावकों को सूचित करेंगे कि वह बुद्धिमान है। तो इसमें जो पूछा है कि आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, तो आप क्या करोगे इसके लिए? देख लीजिए डियर, इसका सही आंसर क्या होगा और राइट आंसर क्या होगा कि वो जैसे मतलब वो जिस तरह से वो प्रगति कर सकता है, ठीक है, आप उसको उसी तरह से अनुप्रेरित करोगे, है ना। जिस तरह से वो सही दिशा में जा सकता है आप उसको अच्छे से इंस्ट्रक्शन दोगे ताकि वो और निखर कर आए, उसकी जो प्रतिभा है वो और निकल कर निखर कर आए, ठीक है। तो सही आंसर होगा थर्ड ऑप्शन is right. अगला है, यदि कोई शिक्षार्थी कक्षा में अध्ययन की चित्तवृत्ति में नहीं है तो आप क्या करोगे? उन्हें अध्ययन के लिए बाध्य करेंगे, ये तो बिल्कुल नहीं करेंगे, बाध्य तो उनको बिल्कुल भी नहीं कर सकते। उन विद्यालयों को कक्षा छोड़ने के लिए कहेंगे, बिल्कुल भी नहीं कर सकते ये तो। उन्हें चेतावनी दोगे कि वे अवश्य अध्ययन करें, नहीं तो आप प्रधानाध्यापक को सूचित कर दी आ, मतलब उनकी जो कंप्लेन है वो कर दी जाएगी, सूचित कर देंगे, ये भी नहीं कर सकते। उन्हें उनकी रुचि अथवा आप अपने विषय के अनुसार रुचिपूर्ण चीज़ें बताएंगे, ये बिल्कुल सही है, उनके इंटरेस्ट क्या है जिसमें वो बच्चे इंटरेस्ट लेते हैं। या आप क्या करोगे, ऑडियो विजुअल का एड भी आप यूज़ करते हो, क्या पता कोई बच्चे मतलब कुछ इंद्रियां जो है उनमें उसका दोष है, क्योंकि हर बच्चे अलग होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि कुछ बच्चे बिना नहीं सीख सकते, तो आप उनके लिए ऑडियो विजुअल यूज़ कर सकते हो, तो उनके इंटरेस्ट के अनुसार अपने विषय के अनुसार रुचिपूर्ण चीज़ें बताओगे। तो फोर्थ ऑप्शन is right. व्यक्तिगत भिन्नता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। समुदाय के आधार पर व्यक्तिगत भिन्नता देखने को मिलती है, जस्ट मैंने आपको बताया कि ये तो देखने को मिलती ही है। बुद्धि के आधार पर व्यक्तिगत भिन्नता संभव है, किंतु संवेग के आधार पर नहीं। समुदाय के आधार पर व्यक्तिगत भिन्नता संभव है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सही आंसर हमें बताना है। फर्स्टली मैंने आपको बताया था कि किस किस में भिन्नता देखने को मिलती है, तो राइट आंसर इसका जो होगा वो ए और सी होगा, है ना। ए और सी थर्ड ऑप्शन सही होगा कि समुदाय के आधार पर भी देखने को मिलती है और समुदाय के आधार पर व्यक्तिगत भिन्नता संभव है, ये भी सही है, ये भी सही हो सकता है। लेकिन क्योंकि देखो बुद्धि के आधार पर तो संभव है, लेकिन इसने बोला कि संवेग के आधार पर संभव नहीं है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि बुद्धि के आधार पर तो होती ही है और संवेग के आधार पर भी होती है, है ना। तो ए और सी इसका आंसर होगा।
अगला है, व्यक्तिगत विभिन्नता का प्रमुख कारण है वातावरण, वंशानुक्रम, आयु। तो बताना है इसमें से कौन सा प्रमुख कारण है। तो डियर वो सभी आंसर है, वातावरण का भी इफेक्ट पड़ता है, वंशानुक्रम का भी और आयु का भी। So fourth option is right. आप अपनी कक्षा में अपने शिक्षण के दौरान कड़ी मेहनत करती हैं, फिर भी आपकी कक्षा, कक्षा में काफ़ी विभिन्नता दिखाई पड़ती है, इसका कारण क्या हो सकता है? तो देख लीजिए इसका आंसर क्या होगा। आपकी कक्षा के कुछ छात्र कक्षा में सो जाते हैं, वेरी फनी। आपकी कक्षा के कुछ छात्र आपको पसंद नहीं करते। भिन्न भिन्न छात्रों में व्यक्तिगत, व्यक्तिगत गुण भिन्न भिन्न होते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये बिल्कुल सही होगा थर्ड ऑप्शन कि भिन्न भिन्न छात्र, अलग अलग छात्रों में उनके जो गुण हैं वो अलग अलग होती हैं, इसी वजह से उनमें विभिन्नता देखने को मिलती है। अगर आप टेस्ट लेते हो, किसी के मार्क्स ज़्यादा आते हैं, किसी के कम आते हैं, कोई अच्छे से सुनता है नहीं सुनता है, तो सब अलग अलग होते हैं, सबके गुण अलग होते हैं, भिन्न होते हैं, तो इस तरह सब बच्चे अलग होते हैं। So third option is right. Next question is, आप अपनी कक्षा के छात्रों में परिपक्वता का अवलोकन, मैच्योरिटी का अवलोकन करने पर पाते हैं कि कुछ छात्र आयु के पहले परिपक्वता प्राप्त कर चुके हैं, जबकि कुछ छात्र परिपक्वता प्राप्त करने की आयु में तो है लेकिन उनमें परिपक्वता नहीं है। इसका कारण क्या हो सकता है? कक्षा में उनके बैठने का क्रम डजेंट मैटर, ये तो कोई आंसर नहीं बना है। व्यक्तिगत विभिन्नता, विद्यालय आने व जाने के उनके भिन्न साधन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा सेकंड ऑप्शन, व्यक्तिगत विभिन्नता। मैच्योरिटी, जैसे मैंने आपको बोला है कि कोई जल्दी मैच्योर हो जाता है, कोई लेट होता है, ठीक है, तो ये उनमें व्यक्तिगत विभिन्नता होती है। So second option is right. व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने का प्रयत्न सबसे पहले किसने किया था? किसने किया था ये? जेम्स ड्राइवर, स्किनर, टॉयलर या गॉल्टन? तो इसका सही आंसर हमें बताना है। तो सही आंसर होगा डियर गॉल्टन। गॉल्टन ने किया था व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने का प्रयत्न इसने किया था गॉल्टन ने। और डियर एक डेफिनेशन है, ठीक है, वो मैं आपको एक बार सुना देती हूँ, तो आप उसको सुन के आपको बताना है। यही चार ऑप्शन है कि किसकी ये डेफिनेशन है, इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से मैं आपको ये क्विज का क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन देना चाहती हूँ। वो है, संभवतः व्यक्ति योग्यता की विभिन्नताओं के बजाय व्यक्तित्व की विभिन्नताओं से अधिक प्रभावित होता है। तो ये जो डेफिनेशन है ये किसने दी थी? ऑप्शन यही है फोर्थ। तो इनमें से ही किसी का आंसर आपको बताना है, ठीक है। ये सेवनटीन का आंसर करना है आपको कि जो संभवतः व्यक्ति योग्यताओं की विभिन्नताओं के बजाय व्यक्तित्व की विभिन्नताओं से अधिक प्रभावित होता है, ये डेफिनेशन किसने दी है? जेम्स ड्राइवर, स्किनर, टॉयलर या गाल्टन ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपकी कक्षा का एक छात्र पढ़ने में बहुत तेज है, वह सातवीं कक्षा में होते हुए भी दसवीं कक्षा के विषयों को आसानी से समझ लेता है, उसकी इस व्यक्तिगत विभिन्नता का कारण है। तो बताना है क्या कारण है उसका। उसका विशिष्ट शारीरिक विकास, उसका विशिष्ट संज्ञानात्मक विकास, उसका विशिष्ट संवेगात्मक विकास या उसका विशिष्ट सामाजिक विकास। ओके, तो सही आंसर होगा डियर्स, जो आपका संज्ञान जो होता है ना वो एक ज्ञान से रिलेट करता है। ओके, तो मतलब कोई छात्र पढ़ने में बहुत तेज है और वो सातवीं कक्षा में होते हुए दसवीं कक्षा के विषय को आसानी से समझ लेता है, तो उसमें जो संज्ञानात्मक विकास जो है वो बहुत विशिष्ट है, उसका विशिष्ट संज्ञानात्मक विकास, तो इस वजह से उसमें ये कारण है व्यक्तिगत विभिन्नता का। So second option is right. व्यक्तिगत विभिन्नता के विकास हेतु पूर्व माध्यमिक कक्षाओं में बालकों का शिक्षण किस प्रकार किया जाना चाहिए? ऑप्शन इज खेल विधि के माध्यम से बालकों को गणित तथा भाषा का ज्ञान देना चाहिए, ये तो सही है, अच्छी बात है। प्लेवे मेथड से अगर उनको सिखाते हो गणित, उनको नॉलेज देते हो लैंग्वेज की, ये भी, भी सही है। उन्हें अक्षर ज्ञान तथा गणना की जानकारी प्रारंभ से ही मौखिक रूप से दे दी, दे दी जानी चाहिए, तो ये भी सही है। उनको अक्षर ज्ञान अगर आप उनको सिखाना चाहते हो, गणना की जानकारी, तो प्रारंभ से ही उनको दे दी जानी चाहिए। लिखने तथा सिखाने से पूर्व बच्चों से चित्र बनवाए जाने चाहिए, ये भी सही है। तो सही आंसर होगा fourth option is right. Clear है। नेक्स्ट है, मॉन्टेसरी प्रणाली का विकास मंदबुद्धि और सुविधाहीन बालकों के लिए ऑप्शन है को ध्यान में रखते हुए किया गया था। शिक्षा के साधनों के अभाव, व्यक्तिगत विभिन्नता, भेदभाव को समाप्त करने की इच्छा या शिक्षा को व्यवसाय का रूप देने। तो मॉन्टेसरी प्रणाली का जो विकास है वो मंदबुद्धि और सुविधाहीन बालक जो हैं, क्योंकि उनमें INDIVIDUAL DIFFERENCES मिलती हैं, तो उसको ध्यान में रखकर ये किया गया था। तो सही आंसर होगा सेकंड ऑप्शन इज राइट. तो डियर यही था इस लेसन के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। I hope you like this video. If you like this video so please do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।